Hello guys, welcome to best fantasy tips official YouTube channel. आज हम बात करेंगे गाइस जो Central Hind women versus Northern Brave women के बीच में मैच है सुपर स्मैश वुमेन का। ये मैच गाइस होगा तीन बज के चालीस मिनट पर, तो बिल्कुल आपको एक्टिव एक्टिव रहना है। अगेन मेगा ग्रैंड लीग के लिए एक सॉलिड मैच है। वेन्यू गाइस इसका रहेगा प्यू क्यूरा पार्क, न्यूजीलैंड। अब गाइस इसकी बात करें अपन पॉइंट्स टेबल की इस सीज़न, तो गाइस यहाँ से आपको एक बहुत अच्छा सीखने को मिलेगा कि पॉइंट्स टेबल पे गाइस यहाँ से सेंट्रल हिंड्स पाँच मैच खेले हैं, एक ही जीते इस सीज़न। वहीं नॉर्दर्न ब्रेव वुमेंस पाँच खेले हैं और एक भी मैच नहीं जीती है अपना। तो आप इससे समझ सकते हैं कि कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सी वीक है। कोई फ़र्क आपको ज़्यादा इसमें नज़र नहीं आने वाला है, क्लियर है इतना ही। लेकिन गाइस वहीं अपन वेन्यू की बात करते हैं तो सेंट्रल हिंड्स ने इस वेन्यू पे नौ खेले हैं और चार मैच जीते हैं। नॉर्दर्न ब्रेव ने गाइस यहाँ पर एक ही मैच खेला है, एक ही जीता है। तो अब आपको लग रहा होगा कि नॉर्दर्न ब्रेव हो सकता है थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हो, लेकिन अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो वेन्यू पे वो है सेंट्रल हिंड्स को ज़्यादा, because उन्होंने पांच मैच यहाँ पर हारे हैं तो वो खेल के ही हारे हैं। हेड टू हेड की गाइस बात करें तो टोटल बीस मैच हुए हैं, जिसमें से आठ जीते हैं सेंट्रल हिंड्स ने और आठ जीते हैं नॉर्दर्न ब्रेव में। चार मैच अबेंडन हो गए थे जिनका कोई भी रिजल्ट नहीं था। तो गाइस हेड टू हेड में जब आप समझ सकते हैं जब दोनों टीम आपस में खेलती है तो इक्वल का ही परफॉर्मेंस निकल के आ रहा है। लास्ट मैच गाइस जो इस वेन्यू पे हुआ था उसमें गाइस तीन विकेट मिले थे पेसर्स को, एक विकेट मिला था स्पिनर्स को। अब गाइस यहाँ से, लेकिन गाइस ये ज़रूरी नहीं है कि लास्ट मैच की तरह ऐसा ही परफॉर्मेंस कुछ हो, एक ही विकेट मिले स्पिनर्स को, स्पिनर यहाँ पर थोड़ा सा आगे ही होंगे। यहाँ से आपको दिखाना था मुझे, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। लास्ट के कुछ मैच हुए हैं जो सुपर स्मैश के, जिस तरीके से मैंने आपको वीडियो में पूरी ही स्क्रिप्ट बताई है। आ, अब उस हिसाब से गाइस आप देख सकते हैं कि लास्ट कुछ मैचेस में जो टीम जीती है अच्छा खासा प्राइस, वो उनकी टीम क्या रही है, तो ये आपको दिखाता हूँ, आपको देख के खुद पता चलेगा। अब गाइस ये टीम आप देख सकते हैं, इसमें आप बताइए ऐसा क्या अलग है और ऐसा क्या था जो आप नहीं कर सकते थे। क्या ये एक स्मॉल लीग की टीम नहीं है? क्या आप ये टीम नहीं बना सकते थे? क्या आप ये कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रख सकते थे? क्या मैंने आपको वीडियो में नहीं बताया था? कई सिंपल सी चीज़ है। अब एक और मैच की टीम दिखाता हूँ, थोड़ी सी प्रैक्टिकल नॉलेज है ये, क्या देख के ही लोग सीखते हैं। अब गाइस ये टीम आप देख सकते हैं, इसमें ऐसा क्या है जो आप नहीं ले सकते थे, एक टीम में आप नहीं इंक्लूड कर सकते थे, इसमें ऐसा कौन सा प्लेयर है कि कौन सा out of the syllabus player आ गया है और अच्छा करके गया है और वो कैप्टन वाइस कैप्टन है या वो इस टीम में है, बताइए कोई प्लेयर है? बिल्कुल नहीं है, लेकिन नाइन्टी टू थाउजेंड टीम जीती है। फिर गाइस यहाँ से और देख लेते हैं, फिफ्टी वन थाउजेंड कौन जीता है? ये टीम। इस टीम में गाइस क्या है, कुछ आपको फ़र्क दिख रहा है? मैं गाइज इसलिए आप लोगों को आज ये दिखा रहा हूँ ताकि आप ये क्वेश्चन थोड़ा सा खुद से करो कि इनसे अच्छा मैच ग्रैंड लीग के लिए कौन सा होगा और कौन सा नहीं होगा। ये चीज़ आपको खुद से सोचनी है। ये टीम्स देख के, ये अमाउंट देख के विनिंग की, आपको खुद से सवाल पूछना है क्या डिफरेंस है और क्या आप नहीं बना सकते थे, क्या मैंने आपको पहले नहीं बताया था। बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी चीज़ है, मतलब कोई भी प्लेयर ऐसा नहीं है जो आउट ऑफ the syllabus आ गया हो, जैसे अपने क्रिकेट के मैच में होता है, ये वाले मेंस के थोड़ी सी हो जाता है, अनप्रिडिक्टेबल हो जाता है। लेकिन गाइस इसमें क्या है, मतलब ये फिक्स सेट ऑफ प्लेयर्स हैं जो मैं आपको बताता हूँ परफॉर्म करेंगे और वही होता है मोस्ट ऑफ the time. तो गाइस इसलिए चलिए अब वीडियो पे चलते हैं, प्रैक्टिकल नॉलेज दे दूँ, हो सकता है आज आप में से भी किसी का नाम इस लिस्ट में आ जाए। आ, बात करें इस वेन्यू पे परफॉर्मेंस की, तो पहले मैं आपको परफॉर्मेंस बताऊंगा, उसके बाद आपको एक इंपॉर्टेंस बताऊंगा प्लेयर की। नॉर्दर्न ब्रेव वुमेंस की तरफ से केट एंडरसन सत्रह किया है, कैटी ग्यूरी fifty seven, Brooke Halliday seven किया है, सैम बरीबल इस वेन्यू पे कभी खेली नहीं है, लूसी बाउचर ने ज़ीरो, नैन्सी पटेल चार not out plus एक विकेट, श्रेया नायडू इस वेन्यू पे नहीं खेली है, होली टॉप भी नहीं खेली है, सासफील्ड एक मैच में एक विकेट दूसरी पारी में, लॉरेन हीप एक, एक मैच में एक विकेट दूसरी पारी में, काइली नाइट भी इस वेन्यू पे कभी नहीं खेली है। अब गाइस सेंट्रल हिंद वुमेन की बात कर लेते हैं, तो यहाँ से गाइस आप देख सकते हैं जेस वटकिन ने दोनों ही पारी में इस वेन्यू पे पहली पारी में फिफ्टी सिक्स किया है, ट्वेंटी सिक्स फाइव, फिर दूसरी बारी फिफ्टीन थ्री वन, यानी कुछ मतलब खास परफॉर्मेंस है नहीं, एक ही बार इन्होंने फिफ्टी की पारी खेली है, उसके अलावा थर्टी प्लस भी यहाँ पर नहीं खेला है। लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छी हैं, आप सब जानते हैं, with the bat with the ball contribution कर सकती हैं, प्लस आठ विकेट भी हैं इनके इस वेन्यू पे, बैटिंग बॉलिंग दोनों करती है, मेन बॉलर हैं टीम की। उसके बाद गाइस नटालिया डॉट एक बहुत ही अच्छी प्लेयर, कंसिस्टेंट इस वेन्यू पे, लेकिन थोड़ा सा अटके हैं, बट हो सकता है अच्छा कर सकते हैं आज के मैच में, और अच्छा करेंगी ऑब्वियस सी बात है। आ, पहली पारी में चालीस की इस वेन्यू पे, तेरह बारह दो एक, दूसरी पारी में forty nine twenty eight six. Georgie Atkinson कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, छः मैच में एक विकेट है सिर्फ और उन्नीस रन है इस वेन्यू पे। मैडी ग्रीक छः मैच में दो विकेट है इस वेन्यू पे, प्लस फिफ्टी नाइन रन है यहाँ पर। हैना रोवे जो इस टीम की मेन बॉलर है, पहली पारी में थर्टी टू किया है, फिर twenty five not out six not out एक, दूसरी पारी में forty four twenty two three one, यानी थोड़ा ठीक परफॉर्मेंस इनका यहाँ पर है। प्लस चार मैच में चार विकेट इनके हैं और चार मैच विकेटलेस यहाँ पर गई थी, सॉरी आठ मैच में चार विकेट है यहाँ पर और चार मैच ये विकेटलेस यहाँ पर गई हैं। अब गाइस बात करते हैं रोजमेरी मेयर, मेन बॉलर इस टीम की, छः मैच में सात विकेट है प्लस छियालीस रन है और एक मैच में ही विकेटलेस गई हैं, तो ये एक इनका अच्छा परफॉर्मेंस हो गया। एमिली कनिंघम सात मैच में एक सौ चार रन है इस वेन्यू पे। ओशन बार्लेट कभी खेले नहीं है, केट गैगिंग भी इस वेन्यू पे एक मैच खेला है और उसमें कोई रोल नहीं था इनका, ना विद the bat ना विद the ball. Melissa Ansin तीन मैच में सिर्फ एक विकेट है इस वेन्यू पे। क्लॉडिया ग्रीन सात मैच में तीन विकेट है, चार मैच टोटल विकेटलेस गई थी। अब गाइस यहाँ से आपको स्टैट सारा समझा दिया जितना भी वेन्यू था। हेड टू हेड मैं समझाता नहीं हूँ, उसमें मैं ज़्यादा बिलीव रखता नहीं हूँ, because एक इम्पैक्ट होता है, मैं मानता हूँ कि वेन्यू का ही जो मेन इम्पैक्ट होता है वही मेरे लिए मायने रखता है, because भले ही कोई प्लेयर है वो किसी बॉलर को अच्छा खासा उड़ा दे, लेकिन अगर वो उस वेन्यू पे उसका परफॉर्मेंस नहीं है, अगर वो अटक रहा है उस वेन्यू पे, तो शायद हो सकता है वो वहाँ पर अटके ही, ये मैं मान के चलता हूँ। हेड टू हेड इसलिए मैं थोड़ा सा इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ, मैं इंपॉर्टेंस देता हूँ मोस्ट वेन्यू को, आप लोगों ने देखा होगा। और मैं कभी भी चाहे ग्रैंड लीग की टीम बनाऊँ, स्मॉल लीग टीम बनाऊँ, मैं हेड टू हेड कभी भी नहीं देखता हूँ। हेड टू हेड क्या है, थोड़ा सा मुझे कंफ्यूज कर देता है, इसलिए। अब गाइज यहाँ से इंपॉर्टेंस अपन बात कर लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट गाइज आपके लिए कौन रहेगा, केट एंडरसन। एक चीज़ आपको ध्यान रखना गाइज कि केट एंडरसन को केट इब्राहिम नहीं समझना, because एक मैच में मैंने गलती करी थी और मैंने देखा था कि एक दो बंदों का भी और मुझे मैसेज आया था, उन्होंने भी यही गलती करी थी। केट इब्राहिम नहीं है, ये केट एंडरसन है। तो ये चार ओवर नहीं डालेंगी, ये सिर्फ एक या दो ओवर ही डालेंगी, वो भी मुश्किल है। कैटेगरी इंपॉर्टेंट आपके लिए पिक रहेंगी स्मॉल लीग हो ग्रैंड लीग हो। ब्रुक हैलीडे भी इंपॉर्टेंट रहेंगी, मेन बॉलर है टीम की, because यहाँ से गाइस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस टीम से अगर मुझे कोई लग रहा है तो वो गाइस सबसे ज़्यादा बता रहा हूँ वो है नैन्सी पटेल। क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो क्या है, ये मेरी फेवरेट प्लेयर है, ये हो गई दूसरी बात। अब पहली बात क्या है कि with the bat with the ball आपको कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं कंसिस्टेंटली इस सीज़न, प्लस क्या है ये ऑफ स्पिनर भी है। तो off spinner obviously women's match में आप कभी भी देखना पूरा स्टैट्स उठा के, तो एक पर्टिकुलर मैच का जो ऑफ स्पिनर है उसमें right arm off break spinner हो गए, उनका रोल थोड़ा सा ज़्यादा ही निकल के आता है। तो इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेंगी नैन्सी पटेल इस टीम की तरफ से, कैप्टन वाइस कैप्टनसी की ऑप्शन। उसके अलावा मुझे लग रहा है लॉरेन हीप्स रहेंगी। सासफील्ड एक आ, मतलब एक्सपीरियंस प्लेयर है काफ़ी, तो आप सासफील्ड को भी ट्राई कर सकते हो। बाकी सैम बरीबल जो है, अगर ये केट एंडरसन के साथ ओपनिंग करती हैं, वैसे तो नहीं करेंगी, मोस्टली चांसेस नहीं लग रहा है। डब्ल्यू एन सी एल में ज़रूर इन्होंने करा था, तो अच्छी पारी खेली थी दोनों ने। अगर करती हैं तो ग्रैंड लीग में सैम बारबियल को आप ज़रूर कैप्टन कर सकते हो, तीस पैंतीस खेल सकती हैं मुझे लग रहा है। लूसी बाउचर को भी गाइस ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में तो आप करोगे ही करोगे, स्मॉल लीग में हो सकता है अगर कोई नहीं लाए तो आप तो ज़रूर लेके जाना लूसी बाउचर को, because क्या है ये एक दो ओवर भी डाल सकती हैं। Because guys यहाँ से इन टीम के मेन बॉलर अभी कौन है, ब्रुक हैलीडे हो गई, नैन्सी पटेल हो गई, सासफील्ड, हीप्स, तो ये चार चार मिलके सोलह ओवर यहाँ से हो गए, बचे चार। तो हो सकता है केट एंडरसन एक या दो ओवर डालें, लूसी बाउचर डालें या तो श्रेया नायडू डालें, इसलिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी लूसी बाउचर भी। बाकी मुझे लग रहा है जो काइशी नाइट है इनको ओवर नहीं मिलेंगे, या मिलेंगे भी तो एक आध ही ओवर मिलेगा। सेंट्रल हिंड्स की बात कर लेते हैं, कौन इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। Jess Watkin most important, Natalia Dodd obviously wicket keeping में है तो आप इनको लोगे ही लोगे। Natalia Dodd captain vice captaincy की बहुत अच्छी ऑप्शन है, चाहे स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग। अटकिंसन भी है, अटकिंसन क्या है अच्छी प्लेयर है, इस वेन्यू पे थोड़ा सा ज़रूर अटके हैं, अटके क्या है बैक टू बैक अटकती आ रही है, देखते हैं आज के मैच में।
फिर यहाँ से हैना रोवे important, Rosemary Mair most important pick लग रही है मुझे इस टीम की तरफ से after Natalia Dodd, Rosemary Mair. फिर यहाँ से गाइस एक क्लॉडिया ग्रीन भी इंपॉर्टेंट मुझे लग रही है, भले ही इनके चार मैच विकेटलेस गई हो, लेकिन ये मुझे एक इंपॉर्टेंट यहाँ से लग रही हैं। उसके अलावा आपको क्या करना है, ग्रैंड लीग में मैडी ग्रीक को ज़रूर ट्राई करना है, एमिली कैनिंगम को ट्राई करना है। ओशन बार्लेट गाइस थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में देख सकते हो। गैगिंग का तो मुझे कोई रोल ही नहीं समझ में आया था, एक मैच उन्होंने यहाँ पर खेला है तो आप देख सकते हो। बाकी जो इंपॉर्टेंट है यहाँ से मैंने आपको बता दिया, Chris Green, Emily Cunningham grand league के लिए, small league Rosemary Mair, Maddy Grigg को भी बैटिंग सेक्शन से रख सकते हो अगर आप DREAM eleven जैसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हो तो। आ, उसके बाद Natalia Dodd captain vice captaincy की चॉइस। अब स्मॉल लीग में चॉइस कौन है, जैसे जेस वटकिन, हैना रोवे। यहाँ से मैं कहूँगा थोड़ा सा रिस्क, क्या मतलब कैलकुलेटेड रिस्क है ये तो, तो रोजमेरी मेयर को भी आप दे सकते हो। बाकी यहाँ से मैंने आपको सारे ऑप्शन बता दिए हैं। अब गाइज I hope आप लोगों को पूरी वैल्यू मिल गई हो। बाकी अच्छा चलो एक चीज़ और बता देता हूँ, परफॉर्मिंग प्लेयर मुझे क्या लग रहा है इस मैच में, Nancy Patel performing player, Kate Anderson को तो लेना ही पड़ेगा आपको कुछ भी हो, क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देगी। कैटेगरी परफॉर्मिंग प्लेयर मुझे लग रही है मैच में, ठीक है। फिर यहाँ से लॉरेन हीप्स मुझे लग रही हैं। उसके बाद इस टीम की बात करें हेंस की, तो यहाँ से गाइज मुझे लग रहा है कि क्लॉडिया ग्रीन परफॉर्म करेंगे, रोज़ मैरी मेयर कर सकती हैं, हैना रोवे और जेस वटकिन, नटालिया डॉट तो ऑब्वियस सी बात है। अटकिंसन को आप गाइस ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। तो गाइस I hope आप लोगों को भी बहुत सी चीज़ें समझ में आ गई हो, प्रैक्टिकल नॉलेज सारी आपने ले ही ली है। उसके अलावा वैल्यू स्टेट्स भी मैंने आपको समझा दी हैं। तो गाइस I hope video आपको सेटिस्फाइंग लगी हो लगी हो तो गाइस कमेंट कर देना। अगर इस मैच से रिलेटेड कुछ भी पूछना हो, grand league X Y Z, मतलब आप समझते सोच नहीं सकते होगे कि मैं कितनी क्वेरीज आंसर करता हूँ दिन भर में अपने telegram channel पर। लोग कुछ भी पूछते हैं, कोई भी मैच को पूछेंगे, अब क्या है उनको बताना पड़ता है, क्योंकि आप सीन पे अगर उनको तो पता है कि आपके पास मैसेज पहुंच गया, अब अगर आप इग्नोर करोगे तो वो अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं उनको जवाब दे देता हूँ। मतलब समझ लो दिन के बारह से पंद्रह मैं लोगों को जवाब देता हूँ और उसमें से तीन या चार लोग तो नए ही होते हैं। इसलिए आप लोग भी कुछ कमेंट इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना यार, एक जगह करो तो ज़्यादा अच्छा है पर्टिकुलर मैच से रिलेटेड। अगर इस मैच से रिलेटेड कुछ भी हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दो, मैं आपको बता दूंगा। बाकी thank you for watching the video. Channel को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। क्या अभी गाइज आप चैनल पर किसी भी वीडियो पर जाइए और गाइज आपको यहाँ पर ऊपर बटन दिख रहा होगा, ये वाला एरो दिख रहा होगा, इस पर गाइज आप क्लिक करेंगे तो आपको हमारे telegram channel की लिंक मिल जाएगी। प्लस स्पोर्ट्सी वगैरह जहाँ पर भी हम लोग खेलते हैं पूरी B F T family, वहाँ की लिंक आपको मिल जाएगी। अगर आपको वहाँ नहीं चाहिए तो आपको गाइज कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगी। तो गाइज इसी के साथ आप एक सब्सक्राइब का बटन जो है यहाँ पर वो दबा देना, बेल का बटन भी दबा देना, लाइक कर सकते हो अगर आपको वैल्यूएबल लगा हो तो, और कमेंट भी कर सकते हो। Thank you for watching the video. Bell ज़रूर दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो जो आए हो सकता है आपके बहुत ज़्यादा काम की हो। Thank you.